सो हेलो एंड welcome दोस्तों। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं गोल्ड और सिल्वर के etf के बारे में, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या अभी के टाइम पे यहाँ पर हमें Profit बुक करना चाहिए इन etf पे या फिर नहीं, क्या fresh buying बनती है या फिर नहीं, और क्या कुछ आपको इन etf में ध्यान में रखना चाहिए, सारा कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बताना चाहेंगे gold etf से कि गोल्ड अपने रिकॉर्ड तोड़ तेज़ी लगातार शो कर रहा है और इस समय अपने उच्चतम स्तर पर है गोल्ड का प्राइस 63.99 पर ये etf बंद होता हुआ देखने को मिला है आफ्टर फ्राइडे मार्केट सेशन, और यहाँ पर एक रिकॉर्ड तोड़ तेज़ी बीते कुछ दिनों में देखने को मिली है और बीते एक महीने में शानदार return है। देख सकते हैं गोल्ड में बहुत ही शानदार परसेंट के return बन रहे हैं और 6-7 परसेंट के return सिर्फ एक महीने में मिल गए हैं निवेशकों को। और सेम हाल सिल्वर का है। सिल्वर का भी आप देखेंगे तो बीते एक वीक में 2% के return है, बीते एक महीने में 11% के एक बहुत ही बड़ा return आता हुआ देखने को मिला है। और जब ये नीचे निचले स्तर पे था, गोल्ड और सिल्वर दोनों ही etf के बारे में हमने लगातार आपके साथ अपडेट शेयर किया था और हमने कहा था यहाँ पर एक अच्छी बाइंग हो सकती है। और जब 79 और 78 के आसपास था silver etf, हमने आपके साथ लगातार वीडियो शेयर की थी कि ये एक अच्छा प्राइस हो सकता है बाय करने के लिए। तो जिन लोगों ने उस स्तर पर बाय किया होगा तो आज आपका return बहुत ही अच्छा बन गया होगा, तकरीबन 10% के ऊपर का return. और यहाँ पर आपको शॉर्ट पीरियड में ही बहुत अच्छा return बन गया है, जितना कि आप एक साल में एक्सपेक्ट करके चलते हैं। और सेम हाल गोल्ड में भी देखने को मिला है। जब देखिए जुलाई के महीने में जब बजट आना था, वहाँ पर जो कस्टम ड्यूटी वगैरह लगाई गई थी, तो जिस वजह से यहाँ पर काफ़ी गिरावट आई थी। तो हमने आपके साथ वीडियो शेयर की थी जब गोल्ड का प्राइस 58 के आसपास था, तो उस लेवल पर जिसने भी बाय किया होगा, अगर बाय किया होगा तो यहाँ पर आपका return काफ़ी अच्छा बना होगा। अगर आपने बॉटम पिक नहीं भी किया होगा, एक दो रुपये ऊपर महंगा भी ख़रीदा होगा, तब भी आपके return अच्छे बन गए हैं। तो अब बात कर लेते हैं कि देखिए जैसे कि अभी तो इंडियन stock market में गिरावट चल रही है, सभी ETFs गिरावट में हैं। और देखिए मार्केट में जब भी गिरावट आती है, फ़र्क नहीं पड़ता है रीज़न क्या है, मार्केट में जब जब गिरावट आती है तब तब गोल्ड में और सिल्वर में तेज़ी आती ही आती है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखिए गोल्ड और सिल्वर जो होता है ना, वो सेफ इंस्ट्रूमेंट माना जाता है। और मार्केट में जब भी गिरावट आती है तो रिटेलर्स या जितने भी निवेशक हैं, बड़े हों या छोटे, सभी पैनिक में आ ही जाते हैं। तो ऐसे पैनिक में जो वो अपना कैश है वो बचाने के लिए गोल्ड और सिल्वर में निवेश करते हैं। और जहाँ पर उन्हें लगता है कि बड़ी गिरावट आ सकती है, जिन भी etf में या स्टॉक में उन्हें लगता है बड़ी गिरावट आ सकती है, तो वो अपने वो शेयर बेच करके गोल्ड और सिल्वर में स्विच कर जाते हैं। तो जिस वजह से वहाँ पर बाइंग अच्छी हो जाती है और वहाँ पर तेज़ी आ जाती है। और जिस वजह से देख सकते हैं सिल्वर और गोल्ड में बीते कुछ टाइम से अच्छा खासा उछाल देखने को भी मिला है। और यहाँ पर आप एनएसई की वेबसाइट पर अगर आप गोल्ड में देखेंगे और इसका सारा कुछ डिटेल्स देखेंगे तो गोल्ड बीज में देख सकते हैं बीते दो दिनों में काफ़ी वॉल्यूम में उछाल आता हुआ देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर जो टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी है यहाँ पर अच्छा खासा उछाल आता हुआ देखने को मिला है। टर्नओवर भी काफ़ी बढ़ता हुआ देखने को मिला है और डिलीवरी परसेंटेज भी ठीक ठाक है। तो जिस वजह से लोग अब सेफ इन्वेस्टमेंट की ओर जा रहे हैं, क्योंकि गोल्ड और सिल्वर को as compare to equity ETF से बेटर समझा जाता है, सेफ समझा जाता है। और वही हाल यहाँ पर सिल्वर का भी है। सिल्वर का भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन है वहाँ पर अच्छी खासी वॉल्यूम आता हुआ देखने को मिला है और डिलीवरी परसेंटेज भी ठीक ठाक है। और देखिए यहाँ पर जो मेन रीज़न है मार्केट में गिरावट का वो तो सबको पता है कि देख सकते हैं यहाँ पर एफ I S की तरफ से काफ़ी बुरी तरीके से यहाँ पर बिकवाली देखने को मिल रही है। लगातार तीन दिनों में देख सकते हैं एक तारीख को लगभग साढ़े मतलब पचपन सौ की बिकवाली देखने को मिली है एक तारीख को, फिर पंद्रह हज़ार करोड़ की तीन तारीख को बिकवाली देखने को मिली है, फिर चार तारीख को देख सकते हैं नौ हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़ की यानी लगभग लगभग दस हज़ार करोड़ की बिकवाली देखने को मिली है। और देख सकते हैं सिर्फ तीन दिनों में एफ I S ने तीस हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ की बिकवाली कर दी है, जिस वजह से देखिए रिटेलर्स जो है ना इंडिया के वो थोड़ा सा अब सोच नहीं पा रहे हैं कि मार्केट अब कितना और नीचे जा सकता है, क्योंकि कई सारे फैक्टर्स काम कर रहे हैं। अभी जो मिडल ईस्ट में जो वॉर सिचुएशन है ईरान और इसराइल के बीच, वो भी एक बड़ा टेंशन का माहौल बना रहा है। तो ऐसे में रिटेलर्स के पास ऐसा नहीं है इंडिया में जो रिटेल इन्वेस्टर्स उनके पास पैसे की कमी है, पैसे उनके पास भर भर के है, पर वो देखना चाहते हैं कि अभी एफ I S जैसा कि बाय कर नहीं रहे हैं, तो उनको भी टेंशन है कि एफ I S की बाइंग कब वापस आएगी। और जैसे ही एफ I S की बाइंग वापस आएगी ना तो देखिए मार्केट यहाँ से रिवर्सल ज़रूर लेगा। और देखिए आपका भी नज़रिया यही होना चाहिए कि अभी जितने दिन तक यहाँ पर एफ I S की तरफ से सेलिंग आ रही है, मार्केट यहाँ पर गिरने वाला ही है और रिकवर रिकवरी के चांसेस कम है जब तक यहाँ पर सेलिंग आ रही है लगातार। और आप नोटिस करिए जिस दिन से यहाँ पर यहाँ पर बाइंग आना शुरू होगी एफ I S की, तो मार्केट यहाँ से यू टर्न ले सकता है और तेज़ी आ सकती है। और जब तक मार्केट गिरेगा यानी एफ I S की तरफ से सेलिंग आएगी, तब तक गोल्ड और सिल्वर में तेज़ी बननी रहने की पूरी संभावना है। और गोल्ड और सिल्वर ये दोनों के ऊपर ही लागू होता है। तो जब तक इंडियन stock market गिर रहा है तो यहाँ पर गोल्ड और सिल्वर में आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। और जैसे ही इंडियन stock market में तेज़ी वापस आती है, एफ I S की बाइंग आती है, तो यहाँ पर आपको हो सकता है वहाँ पर आपको फिर सिल्वर और गोल्ड में आपको प्रॉफिट बुक करने के बारे में सोचना चाहिए। और अगर आपको ठीक ठाक return मिल गया है इन केस, और आपको swing trading का आपका व्यू था और आपको सात परसेंट या आठ परसेंट या नौ परसेंट का return मिल गया है, इवन छः परसेंट का भी मिल गया है, तो आप चाहें तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। ना पूरा प्रॉफिट बुक करें तो आधा प्रॉफिट आप चाहे तो बुक कर सकते हैं, क्योंकि अब देखिए गोल्ड तो अपने उच्चतम स्तर पर है, तो अब यहाँ से बहुत तेज़ी बनने की तो उतनी मतलब चांसेस कम है तो यहाँ पर आप आधा Profit तो बुक कर सकते हैं, या कुछ भी परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट आपके हिसाब से आपको जितना ठीक लगता है आप अपने हिसाब से थोड़ा Profit बुक कर सकते हैं। और आप वो Profit पैसा बुक करके ये जो आपको कैश मिलेगा वो आप किसी भी etf में निवेश कर सकते हैं जहाँ पर अच्छी खासी गिरावट है। आपका जो भी मनपसंद etf है आप उसे बाय कर सकते हैं। कोशिश करिएगा इंडेक्स वाले etf में निवेश करिएगा जो कि काफ़ी सेफ होते हैं। और सिल्वर भी देखिए ऊपर ज़्यादा कोई बड़ा गैप बचा नहीं है, 92 इसका लाइफ हाई है, तो यहाँ से 2-3 परसेंट और भी आपको return बन सकते हैं। पर अगर आपको डर है तो यहाँ पर आप 50% Profit बुक कर सकते हैं, या और भी थोड़ा सा कम बुक करना चाहें तो भी कर सकते हैं, बाकी को होल्ड कर सकते हैं। इनकेस यहाँ से और भी तेज़ी आती है इन etf में तो भी आपका return बनता रहेगा। और इनकेस मार्केट आगे चल के और गिरता है तो आप वो जो बचा हुआ क्वांटिटी है उसे भी आप सेल करके अपने पसंदीदा etf में निवेश कर सकते हैं। और बाकी अगर आपका लंबा नज़रिया है तो आप होल्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है आपको Profit बुक करना है। ये हमने उनके लिए बोला जिनका नज़रिया swing trading का था। तो ये सारी चीज़ें अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको return और भी मैक्सिमाइज हो जाएंगे, क्योंकि एक तरफ आपने ऐसे etf में Profit बुक किया जो अपने लाइफ हाई पर था और अब तकरीबन यहाँ से आप छः सात आठ परसेंट के return लेकर निकल रहे हैं और ऐसे etf में निवेश कर रहे हैं जो कि ऑलरेडी गिरे हुए हैं। तो मार्केट में जैसी ही रिकवरी आएगी तो यहाँ भी आपका अच्छा return बन जाएगा। तो इस बाकी अगर आप चाहें तो गोल्ड और सिल्वर को होल्ड भी कर सकते हैं, क्योंकि जैसा कि आपको पता ही होगा इंडिया में अब फेस्टिव सीज़न भी स्टार्ट हो चुका है। तो मे बी दिवाली तक गोल्ड और सिल्वर में हाई डिमांड के चलते आने वाले कुछ दिनों में आपको और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है ड्यू टू हाई डिमांड। और बाकी बात की जाए fresh buying के लिए तो अभी के टाइम पे देखिए दोनों ही etf में fresh buying उतनी अच्छी दिख नहीं रही है, क्योंकि गोल्ड तो अपने लाइफ हाई पर है, तो यहाँ पर fresh buying तो कहना बहुत ही मुश्किल है कि यहाँ पर fresh buying किसी प्रकार की बनती है। बाकी देखिए इस समय fresh buying दोनों ही etf में अगर आप अवॉइड करेंगे तो आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि देखिए अब दोनों ही etf में काफ़ी तेज़ी आ गई है शॉर्ट पीरियड में। अब यहाँ से थोड़ी बहुत Profit booking भी आ सकती है। In case Indian stock market में रिकवरी आएगी तो भी यहाँ पर गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि फिर यहाँ से पैसा निकल करके इक्विटी ETFs में जाएगा। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। और इस समय fresh buying फिलहाल से सही नहीं लग रहा है दोनों ही etf में, तो fresh buying अवॉइड करें। और यहाँ पर अगर आपका अच्छा खासा Profit हो रहा है तो Profit बुक करके आप जो कैश आएगा उसे आप अपने पसंदीदा etf में निवेश कर सकते हैं जहाँ पर अच्छी खासी गिरावट चल रही है। तो ये सारी चीज़ों को आप फॉलो कर सकते हैं आने वाले कुछ दिनों के लिए। तो I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और दोनों etf के बारे में आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। बाकी ये हमारा व्यू था, हो सकता है आपका व्यू थोड़ा डिफरेंट हो, आप अपने तरीके से भी काम कर सकते हैं। तो ये था इस वीडियो में अपडेट गोल्ड और सिल्वर के बारे में। I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।